बनके निकल रहा है अब देखिए बेश्ट कॉलेटी का स्नौफ लेक बनके रूई जैसा एक दम एक दम लो वेट है दोख्ये दोस्तों एक दम पाउडर बन चुका इसका देखिए उतने समय में आपका जो बेटरी और इन्वेटर है उसका बेकप पड़ा रहेगा दोस्तों ज्यादा टाइमिंग तक उसका बिजनेस कर सकते हैं इन्वेटर बेटरी का सेट अप हमने लगाया हुआ है एक इन्वेटर डाला हुआ है नीचे दो बेटरी डाला हुआ है अलो फ्रेंस वेल्कम दू डॉल्फिन अप्लेंस चैनल आप सबी का खुप-खुप स्वागत है डॉल्फिन अप्लेंस में है दोस्तों 2013-24 की लेटेस बिजनेस आइस नोफ फॉल मशीन बिंग सू कॉरियन आइसक्रीम मशीन चलता फिरता आइसक्रीम पालर रोड के उपर कहीं भी खड़े रहे के रोजाना चार से पांच ज़र का प्रॉफिट बिजनेस कर सकते हाई इंक पूरी मशीन बैटरी और इंवेटर से चलने वाली है यह मशीन पूरी दोस्तों स्टीनले स्टील से टोटली बनाई गई है दोस्तों इनवेटर इसके अंदर डाला हुआ इलेटरोनिक बिंग्शू कोरियन आश्क्री मशीन डाली है चौबीस गंटे में 55 किलो की प्रोड़क्शन की कैपेशिटी है उपर यहाँ पे टॉब और बावल दिये जिसमें आप इंटीक्रेंस से हो कुछ भी रख सकते हो कुछ भी सामान नेचरल फूर्ट का जूस रखन है नेचरल फूर्ट रखना है मिल्क बेज को एटम रखना है कुछ भी लगा सकते हो यह मशीन के अंदर दोस्तों आप कोई भी प्रोड़क्श डालेंगे लाइव टू लाइव उसका स्नौ बना के निकालेगे और यह मशीन के अंदर को ऐसा प्रोटिकुलर प्रोड़क्श है इस अदर कोई भी फ्रोड़क्श डे ψसकते हो जैसे कि फल्पी औरेंजर यहां पर जो बजर में अ गौवावा का ऊडarr आनार का जो पैपर जन्हें मिलता है बिया बजर सेरे सकते हूं इस तरह का मिल्क बोटल भी आप ले सकते मिलक प्रोड़क्श बिना है उस तना मील सिधा डाल दिया पांच सेकेंड के अंदर मशिन सर्विंग करके निकाल देगी फिलाल मशिन के अंदर कोई भी तार दिया नहीं है दोस्तो पूरी मशिन इन्वेटर और बैटरी से चल रही है मशिन में से मैं आपको मट्रियल और प्रोड़क्ट निकाल के दिखाता हूं दोस क्वेटर नहीं बेदा और प्रोड़क बेदाएं गयोंच सेमिस्स और नह बेदाएं सब्सक्राइब क्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट को मंथली बात नहीं करों दोस्तो रोजाना डेली चार से पांच जर का मिनिमम प्रॉपिट कर सकते हो यह प्रोड़क को बनाने का खर्चा दोस्तों पांच रुपे में पड़ा है कम से आप 15-20 रुपे में इसको बेच सकते हो इसी तरह से दोस्तों आपको सॉप ट्रिंग बना के निकलना है हमारे पास यहां पर पलपी बढ़ा है और एक प्रोडक्स निकलने के बाद दूसरा प्रोड़क डालने के लिए आपको संबीकर निकांस धूबBob सब्सक्रांव यह द्यख़ए करना है करो ने हैं के पांच मिलीèmes लेशच रुझ को तुरंथ जैसे डाला विससमाट्रियल बनके सकतिहें हमारे और यह द नाडी यलपानी है आम कारश है दोस्तों फूट जूस है मिक्स फूट है कोई भी प्रोड़क इस तरह से अब निकल रहा है इसका क्वालेटी देखिए दोस्तों आप अगर रूबरू कमदी में आते तो हम आपको इसका टेस्ट भी कराते कि कैसा क्वालेटी का के रूई जैसा एक दम एक दम लो वेट है दोखे दोस्तों एक दम पाउडर बन चुका इसका देखिए पुरा पाउडर है और जो प्रोड़क्ट आपने उपर डाला है उसका निकलेगा उतना और निकलने के बाद पुरा बंद हो जाएगा निकलना दोस्तों जितना माल उसक का प्रोड़क्ट है काफी है देखिए अभी हम इसके अंदर मिल्क बेज डालेंगे सब जीरो जीरो प्रोड़क्ट हो जाएगा उसके बाद मिल्क बेज में बनाएंगे आपके लिए देखिए यह पुरा जीरो जीरो हो गिया है अभी हमें चौको का प्लेवर या का कप देगा मचिन फ्लेवर खत्म हो चुका है अभी मिल्की बेस फ्लेवर डालेंगे इसमें अब देखिए मिल्की बेस जाना चालो हो गया इसका फ्लेवर कैसा बन रहा है देखिए एक बार आदमी खाएगा खड़े खड़े पांच छे कप खा जाएगा वैसा बहतरीन प्लेवर आ रहा है इसमें देखिए यह बनाने का खर्चा भी आपको 5-6 रुपे में पड़ा है दोस्तों आप कम से कम 20-25 या 30 रुपे में आसानी से बजार में बेच सकते हो maximum profit 5-6 रुपे का investment है 20-25 का selling एक कप पे आपको 15-20 रुपे मिलेगा दोस्तों एक घंटे के अंदर तक्री बना से 50-60 कप बना के sale कर सकते हो दोस्तों 5-6 गंट आपने business कि आप खुद हिसाब करें कि एक कप पे इतना profit है एक गंटे में 50-60 कप आपने बेच दिया तो आप कितना daily का profit कमा के यह business कर सकते हो दोस्तों फ्लस मशिन का जब business नहीं है गिराकी नहीं है आप इसको बंद करके compressor बंद हो जाएगा यह बंद कर दिया इसका श्पील बंद कर दिया जब गिराक आया आपके पास तुरंद machine चालू कर दिया उपर से मट्रिन डाल के दिया चार-पांच को बना द इसका बेकप पड़ा रहेगा दोस्तों आप ज्यादा टाइमिंग तक उसका बिजनेस कर सकते हैं यहां पे पावर प्लग दिया है मसीन को चलाने के लिए यहां पे इसका बोर दिया गिया इससे आप पावर लगा सकते हैं यहां से 220 का करण्ट आ रहा है जो मशीन 220 वर्ट से चल सकते हैं यह मशीन अगर आपको दुकान में भी बिठा देनी है रोड पे काम नहीं करना अगर आपको अच्छा स्कॉट और दुकान मिल जाता है तो वहां पे दुकान में भी 220 डायरेक्ट करण्ट से भी चला सकते हैं यहां पे बेटरी को चार्श कर सकते हैं चाला ने और यहाँ पर निचे दो बेटरी डाला हुँआ है यह जो आम . और दोर के अंदर इन्वेटर का सेट अप्म लगाया हुआ है एक बैटरी डाला हुआ है मशीन का पूरा सेट बिना बेटरी इन्वेडर के इन्वेडर बेटरी आप अपने सहर अपने सीटी से आपको जैसा रिक्वामेंट जैसा ले सकते हो चिल जालेस दोस्तों शौंड गराएगे इसंसे वाड़ा बेट्री डालेंगे तो 10 से 12 हंटे का बेक अब देट्री आपको वहा से लेना रहेगा बुरी मशीन श्टिल ब्रॉले ट्रॉली हेवी इसप्र हेवी डूटी मशीन प्लस इसका चुत्तsk чувств की मधिर दें अफ्टर डिसकाउंट फिलाल मशीन के ओपर डिसकाउंट चल रहा है तो डिसकाउंट करके आपको यह मशीन एक लाग पाँच ज़रुपर में दी जाएगी दोस्तों मशीन के प्राइस के ओपर जी एस टी एंड ट्रांस्पोर्टेशन कोस्ट एडिशनल रहेगा मशीन के ऐस फ्रीम में इसका चत्ता आएगा दोस्तों यह पूरा ट्रोली आगा इसके इस तरह के बाउल फीट करके हम देंगे आपको बाउल भी लेना नहीं है पूरा वाइरिंग और सब करके देंगे खाली आपको बैटरी बीठा देना है अगर इलेट्रिक से चला रहे हो तो डारेक दिजिटल मशीन चीए तो हमारे पास यहां पर डिजिटल मशीन पड़े है जो 24 गंटे में 250 क्यूब निकालती है दोस्तों 55 क्यूब निकालती है उसके मुकाबले 250 क्यूब पांच गुना कॉंटेटी निकालता है उससे भी बड़ा चीए आपको तो यह 24 गंटे के अंदर 400 गिलो निकालते 16 सेंटीमीटर की फ्लेप बनेगी आपको 1.5 पी का इंब्रा को कमदी का कंप्रेसर डाला हुआ है तो इस तरह की दोस्तों बैतरीन कोलेटी की मशीन की ज्यादा डिटेल ज्यादा जानकारी के लिए दिये गए नमबर पर कॉंटेक करके हर एक डिटेल जानक झाला हुआ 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 है